Hello dear students, welcome back to Organisedknowledge channel. और आज की जो वीडियो है उसमें डिस्कस करेंगे assessment worksheet number 14 for class 10th, subject English है। और ये वर्कशीट आपके लिए thirty first of December 2021 के लिए शेड्यूल की गई है। आज की जो वर्कशीट है बच्चों उसमें आपको एक पैसेज दिया गया है और कुछ क्वेश्चंस दिए गए हैं जिनके आंसर आपको करने हैं। सो वर्कशीट शुरू करने से पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर लो ताकि आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन वो समय से मिल जाए। सो देखिए क्या दिया गया है आज की वर्कशीट में। Read the passage given below and answer the questions that follow. ठीक है, आपको पैसेज रीड करना है और आंसर्स जो है वो करने हैं। ओ यस ब्रीथ वैली। ओ यस, वैली ने जो है क्या है एक, एक चैन की ऐसे सांस ली। And what asked her mother, क्या हुआ। व्हाट्स that you से, तुम क्या कहना चाहती हो। तो ये उस समय का सीन है जब वॉली जो है वो बस की यात्रा करके और घर आती है। ठीक है, और उनके आंट जो है वो बैठी हुई होती हैं। Oh said Wally, I was just agreeing with you what you said about things happening with without our knowledge. ठीक है, तो वाली ने कहा कि वो मैं भी इस बात से जो है एग्री करती हूँ कि कुछ चीज़ें जो है वो हमारी नॉलेज के बिना होती हैं। तो एक जो बात है आंटी के और उसकी मदर के बीच में चल रही थी, तो वाली जो है बीच में कहती है कि हाँ मैं भी इसी बात से एग्री हूँ कि कुछ चीज़ें जो है हमारी मर्जी के, हमारी नॉलेज के बिना जो है वो बाहर, मतलब बाहर जो हो रहा है वो उन चीज़ों के बारे में हम, बहुत ऐसी चीज़ें हैं जिनके बारे में हम नहीं जानते, हमारी नॉलेज के बिना हो रही हैं। Just a chit of girl she is, देखो कैसी लड़की है। सेड the said her aunt, उसकी आंट ने कहा। And yet look how she pokes her nose into our conversation, और देखो कैसे ये हमारी बातों के बीच में अपनी नाक घुसेड़ रही है। Just as though she were a grown up grown lady, ऐसे बात कर रही है जैसे ये बहुत जो है एक बहुत बड़ी जो है लेडी हो गई है। ठीक है, जैसे कि ये बहुत बड़ी हो गई है। Wally smiled to herself, Wally जो है वो अपने आप पर हंसती है। She didn't want them to understand her smile. ठीक है, और उनको जो है उनकी उसकी जो स्माइल है वो उसको पता है कि वो क्यों हंस रही है, लेकिन उसकी जो मदर है, आंट है, उनको समझ नहीं आता कि वो क्यों हंस रही है। ठीक है, क्योंकि यही बात जो है किसने बोली थी, कंडक्टर जो था उस बस में उसने भी बोली थी। ठीक है, जब वो बस में गई थी कि उसको मैडम बोला था ना कि क्योंकि वो ऐसे बिहेव कर रही थी जैसे वो ग्रोन ग्रोन अप लेडी है, तो इसी बात पे वो जो है स्माइल करती है। But then there was not much chance of that was there. ठीक है, तो यहाँ पे ये आपको पैराग्राफ दिया गया था। अब आपको यहाँ पे आसान से बच्चों क्वेश्चंस दिए गए हैं जिनके आंसर हम करेंगे।
फर्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, Valli agreed with something that her mother said, what was it. Valli जो है जो उसकी मदर कह रही थी उससे कुछ एग्री थी, वो क्या था। So Valli's mother said that many things happen around us but we are usually unaware of them. उसकी मदर कह रही थी कि हमारे चारों तरफ बहुत सारी चीज़ें हैपन्स होती हैं, बहुत सारी घटनाएँ होती हैं, बट हम उनके बारे में नहीं जानते होते। Valli had gone on a bus ride to town all alone and had come back without any harm. Valli जो है वो, अ, बस राइड पे जाती है बिना किसी हार्म के जो है वो वापस आ जाती है। She did all this, uh, without the knowledge of her mother. ठीक है, और ये सब उस वो बताकर नहीं गई थी, उसकी मम्मी को नहीं पता था कि वो बस राइड पे जा रही है, बच्ची छोटी है। And hence she agreed with her mother, और इसलिए वो अपनी मदर से क्या होती है, एग्री होती है कि हाँ उन्हें नहीं पता होता। ठीक है, वो उस बात पे कह रही थी कि वो उसको बता कर नहीं गई, उसके, उसको पता ही नहीं था कि वो जो है बस राइड पे जा रही है। बी देखिए, why did Valli aunt comment that she behaved as though she were a grown, grown lady. Valli की आंट ने ऐसा कमेंट क्यों किया कि जैसे वो बहुत बड़ी हो गई हो। So Valli aunt found her way of talking, Valli ने जो है, अ, वली की जो आंट थी उसने उसका वे ऑफ टॉकिंग देख के ऐसा कहा था, as that of grown up lady, जैसे कि वो बहुत बड़ी लेडी, ऐसे बहुत बड़ी हो गई हो, लेडी की तरह वो जो है बातें कर रही थी। नेक्स्ट देखिए सी दिया गया है, would the mother and the aunt understand why she smiled, give a reason for your answer. अ, क्या जो मदर हैं और आंट हैं क्या वो समझ पाए कि वो जो वली है वो स्माइल क्यों कर रही थी, आपको अपने रीज़न के लिए आंसर भी देना है। So Valli smiled because she remember her being called madam. तो वली जो है उस बात पे स्माइल कर रही थी जब, अ, जो है बस में उसको मैडम कहा गया। But the mother and the aunt could not understand, लेकिन उसकी मदर और उसके आंट जो है वो नहीं समझ पाए। Because she did the bus ride without the knowledge of them, क्योंकि उसने जो बस राइड की थी वो उनकी नॉलेज के बिना की थी, उनको नहीं पता था कि बस राइड पे ये जो है जाके आ गई है। क्लियर। उसके बाद नेक्स्ट देखिए, find the synonym of possibility from the above lines. जो, अ, पोएम है आपकी, अ, जो सिनोनिम है, अ, पॉसिबिलिटी का सिनोनिम आपको जो लाइंस दी गई हैं उनसे आपको बताना है। तो आंसर क्या रहेगा, चांस जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। पॉसिबिलिटी का सिनोनिम क्या है, चांस। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 2 है, answer the following question in 40 to 50 words. How does Amanda deals with her mother constant nagging. Nagging होता है बार बार उसको रोकना टोकना। तो जो अमांडा है वो अप-, जो बार बार उसकी मदर उसको लगातार टोकती रहती है, इंस्ट्रक्ट करती रहती है, ये मत करो, ऐसे मत करो, ऐसे मत जो है जाओ, ऐसे मत बैठो, ऐसे मत उठो, तो उन चीज़ों को जो अमांडा है वो कैसे डील करती है। So Amanda suffer due to the constant nagging from her parents. Amanda जो है वो अपने पेरेंट्स की लगातार टोका टोकी से बहुत परेशान है। She seeks at a place full of peace and सेरेनिटी यानी total silence where there is no one to disturb her. वो एक ऐसी जगह ढूंढ रही है, वो एक ऐसी जगह जाना चाहती है जहाँ पर कोई उसको डिस्टर्ब ना करे, शांति रहे, साइलेंस हो, ठीक है। And hence she wishes to live on a tower, और इसीलिए वो एक टावर पर जो है रहना चाहती है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री दिया गया है, Both Valli and Rajveer have a keen desire to know the, the unknown and go on their respective journey in different situation. Valli and Rajveer जो है उनको बहुत ज़्यादा इच्छा थी नई चीज़ों के बारे में जानने की और वो अलग-अलग अपनी जर्नी पर अलग-अलग सिचुएशन में जाते हैं। Mention three differences and similarities in their travel. तो आपको थ्री डिफरेंसेस एंड सिमिलरिटीज़ जो हैं उनकी ट्रैवल की वो जो है क्या करनी है, मेंशन करनी है, ठीक है। तो उनके, उनकी जो जर्नी थी उसमें क्या सिमिलरिटीज़ थी और क्या उनमें जो है डिफरेंसेस थे वो आपको यहाँ पर बताना है। अब देखिए इसमें हम बताएंगे सिमिलरिटीज़ क्या थी। तो वल्ली राजवीर जो है वो अपने फ्रेंड के घर आसाम घूमने गया था और वल्ली जो है वो कहाँ गई थी, वो बस राइड पे गई थी। लेकिन दोनों की जर्नी में क्या था, से कुछ सिमिलरिटीज़ थी तो कुछ डिफरेंसेस भी थे। सिमिलरिटीज़ थी that Valli and Rajveer both were excited for their journey. Valli and Rajveer दोनों ही जर्नी के लिए क्या थे, बहुत एक्साइटेड थे। सेकेंड है both of them did the proper research about their destination before going there. दोनों ने ही अच्छी जो है प्रॉपर रिसर्च की थी अपने डेस्टिनेशन पे जाने से पहले। एंड बोथ वर क्यूरियस, दोनों ही जो है एक तरह से क्यूरियस थे नई नई चीज़ों के बारे में जानने के लिए। यहाँ पे डिफरेंस क्या था, Rajveer travelled by the train while Valli travelled by the bus. Rajveer ने ट्रेन से यात्रा की थी जबकि जो वल्ली है उसने बस से की थी। Rajveer travelled with his friend but Valli was alone. Rajveer अपने फ्रेंड के साथ गया था जबकि जो वल्ली है वो अकेली थी। एंड थर्ड है Rajveer inform his family about his tour while Valli did not inform anyone about this ride. Rajveer ने अपनी फैमिली को अपने टूर के बारे में इन्फॉर्म किया था लेकिन वल्ली जो है उसने अपनी राइड के बारे में किसी को इन्फॉर्म नहीं किया था। तो ये जो है उनके डिफरेंसेस थे। तो ये थी आपकी आज की असेसमेंट वर्कशीट। आई होप सभी को क्लियर है। If you any doubt you can comment and अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching, have a nice day.